साथियों, आज देश उस दोर से बाहर निकल चुका है, जब पानी की तरह पैसा तो बह जाता था, लेकिन नतीजे नहीं मिलते थे। आज पैसा न पानी की तरह बहता है, न पानी में बहता है, पर पैसा पाई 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 पानी पर लगाया जाता है। हमारी यहां तो हालत यह थी कि पानी जैसा महत्वपुण विशय अनेकों मंत्रालयों और विभागों में बिखरा पड़ा हुआ था, बटा हुआ था। इन मंत्रालयों में विभागों में न कोई तानमेल था और नहीं समान लक्ष के लिए काम करने का कोई स्पष्ट दिशा निर्देश। नतीजा यह हुआ कि देश में सिंचाई हो और फिर पीने के पानी से जूड़ी समस्या। यह निरंतर विक्राली होते गए, आप सोचिए, आजा दिके इतने वर्षों बाद भी पंदरा करोर से ज़्यादा घरों में पाइप से पीने का पानी नहीं पहुझता था। यहां उत्राखन में भी हजारों घरों में यही हाल था। गाओं में, पहड़ों में, जहां आना जाना तब मुश्किल हो, वहां पीने के पानी का इंतजाम करने में सबसे ज़्यादा तकलीप हमारी माताओं को, बेहनों को, बेटियों को उठानी पड़ती थी, पढ़ाई को दूर करने के लिए, देश की पानी से जुड़ी सारी चुनोतियों पर, एक साथ उर्जा लगाने के लिए ही, जल शक्ती मंत्राले का गठन किया गया। देश के गाउं में हर घर तक जल पहुचाने के मीशन में जुटा हुआ है। आज जल जीवन मीशन के तहट हर दिन करीब करीब एक लाग परिवारों को शुद्ध पेई जल की सुविधा से जोड़ा जा रहा है। पीने का पानी पहुचाया गया चुका है। यहां उत्राखन में तो तिवेंद्र जी और उनकी टीम ने एक कदम आगे बढ़ते हुए, सिर्फ एक रुपिये में पानी का कनेक्शन देने का बिड़ा उठाया है। मुझे खुशी है कि उत्राखन सरकार ने साल 2022 तक ही राज्य के हर घर तक जल पहुचाने का लक्ष रखा है। कोरोना के इस कालखन में भी उत्राखन में बिते 4-5 महिने में 50,000 से अधिक परिवारों को पानी के कनेक्शन दिये जा चुके हैं। ये उत्राखन सरकार की प्रतिविद्धता को दिखाता है, कमिट्मेंट को दिखाता है।